Agarwal, welcome to this channel. आज हम इस वीडियो में कुछ फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग बात करेंगे। जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हम इस चैनल के माध्यम से स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग वीडियो अपलोड करते रहते हैं। सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी निकली हुई है, ये सेंट्रल लेवल पर निकली हुई है या स्टेट लेवल पर निकली हुई है। यहाँ पर पोस्ट की बात कर लें तो फार्मासिस्ट की रहने वाली है, नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर लें तो 21 रहने वाली है। सैलरी की बात कर लें उन्नीस हज़ार उन्नीस यहाँ की सैलरी रहने वाली है। और ये जो वैकेंसी है ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ये वैकेंसी रहने वाली है, जो कि डिस्ट्रिक्ट सिलेक्शन कमेटी इनको अपॉइंट करेगी जो फार्मासिस्ट है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो टेन प्लस टू के साथ साथ आपके पास में डिप्लोमा इन फार्मेसी या बैचलर इन फार्मेसी में से कोई भी एक डिग्री होना अनिवार्य है और वो भी एक रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। देन उसके बाद में आप एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए आंध्र प्रदेश फार्मेसी काउंसिल से। यहाँ पर यह भी मेंशन किया हुआ है फार्मा डी वाले कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। नोट करके यहाँ पर यह भी बता दिया है इन लोगों ने, अगर कोई ऐसा पर्सन है जिसके पास बैचलर इन फार्मेसी भी है और master sorry bachelor in pharmacy भी है और डिप्लोमा इन फार्मेसी भी है, तो उसका कौन सा जो कोर्स है वो यहाँ पर काउंट किया जाएगा। ये डिपेंड करेगा जिस कोर्स में सबसे ज़्यादा मार्क्स हैं उसके सबसे ज़्यादा परसेंटेज है उस कोर्स को यहाँ पर सबसे पहले काउंट किया जाएगा और जिसमें मार्क्स कम है, परसेंटेज कम है, उसको काउंट यहाँ पर नहीं किया जाएगा। ये नोट्स में यहाँ पर ये चीज़ें क्लियर कर दी हैं। तो आप इस फॉर्म के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हैं, आप बिल्कुल क्लियर रहिए, जो एलिजिबिलिटी है आपकी वो आपको क्लियर होनी चाहिए कि क्या आपके पास में कौन से कोर्स होने चाहिए और आप एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट किस स्टेट में रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए। एज लिमिट की बात कर लें, यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। बेसिकली इस पेज की लिंक इस वीडियो के रिस्क डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद लिंक पर क्लिक करेंगे, पेज ओपन हो जाएगा और पेज ओपन करने के बाद आप इसके रूल्स रेगुलेशन यहाँ से प्रॉपर अच्छे से रीड कर सकते हैं। इसकी एज लिमिट यहाँ पर बताई गई है, मिनिमम 18 और मैक्सिमम 42 ईयर यहाँ पर एज लिमिट रहने वाली है। अलग अलग रिलैक्सेशन भी दिया हुआ है एज में, जैसे कि फिजिकल हैंडीकैप्ड पर्सन के लिए 10 ईयर तक का रिलैक्सेशन भी दिया है। तो यहाँ पर ये आप रीड कर लीजिएगा, आपको क्लियर चीज़ें समझ में आ जाएंगी। एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लें तो यहाँ पर ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये और एस सी एस टी के लिए दो सौ रुपये फीस रहने वाली है। Physical handy physically challenge candidates यहाँ पर, यहाँ पर ये चीज़ें क्लियर की हैं। उसके बाद में मेथड ऑफ सिलेक्शन की बात कर लें तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है यहाँ प्रॉपर तरीके से मेंशन किया है। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन बेसिकली हम बता देते हैं और उसी से हम ये डिस्कस करेंगे किस तरीके से ऑफिशियल नोटिफिकेशन रहने वाला है। तो ये पेज आप ओपन कर ही लोगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद लिंक पर क्लिक करके पेज ओपन हो जाएगा। स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आओगे और लास्ट डेट भी यहाँ पर मेंशन की हुई है जो कि इक्कीस बारह दो हज़ार इक्कीस रहने वाली है। डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। मोर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करोगे तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा, जिसमें पूरी डिटेल्स में सारी चीज़ें दी होंगी। तो हम ये एडवाइस करेंगे अप्लाई करने से पहले इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिए अच्छे से, और वो डाउनलोड होगा जब आप मोर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद प्रॉपर रीड कर लोगे, और अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आप एलिजिबल हैं इस वैकेंसी के लिए, तो आपको किस तरीके से वैकेंसी को अप्लाई करना है वो भी हम बता देते हैं। आपको डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना है और फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में प्रिंट आउट निकालना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद में फॉर्म को प्रॉपर तरीके से फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद में आपको यहाँ पर ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करोगे मोर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करके, तो आपको ये बताया गया है इस नोटिफिकेशन में कि आपको जो फीस सबमिट करनी है वो किस तरीके से करनी है। तो डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू फीस सबमिट होनी है, तो डिमांड ड्राफ्ट बनेगा, किसके नाम से बनेगा, किस अकाउंट के लिए बनेगा, वो सारा का सारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको दिया होगा। आप डिमांड ड्राफ्ट तैयार करा लोगे अकॉर्डिंग टू कैटेगरी। अगर आप ओबीसी में आते हैं तो तीन सौ रुपये का डिमांड, डिमांड ड्राफ्ट, और एस सी एस टी में आते हैं तो दो सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट डीडी आप बनवा लेंगे। तो डीडी आपके पास में होगा और उसके बाद में डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लोगे, प्रिंट आउट निकाल लोगे, फॉर्म को फिल कर लोगे। तो फिल करने के बाद में अभी डिमांड ड्राफ्ट आपके पास में है, फॉर्म है आपके पास में, और आपको लगाना है अब रिलीवेंट डॉक्यूमेंट जो कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन से रिलेटेड होंगे, टेन प्लस टू की मार्कशीट और सर्टिफिकेट, ये भी जो जो आपको डॉक्यूमेंट लगाने हैं अपनी स्टडी को लेके, या आधार कार्ड, पैन कार्ड, या जो भी एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट का जो सर्टिफिकेट होता है, जितने भी डॉक्यूमेंट आपको लगाने हैं उनकी जिरॉक्स करानी है। कैसे पता चलेगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं, वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आपने डाउनलोड किया हुआ होगा उसमें सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो रखी होंगी। तो वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का जिरॉक्स कराना है, सेल्फ अटेस्ट करने हैं, और अब आपको क्या करना है, एक फोल्ड करना है वो सारे के सारे जो एप्लीकेशन फॉर्म है, जो एप्लीकेशन फॉर्म है, डिमांड ड्राफ्ट है और जो रिलीवेंट डॉक्यूमेंट है जिनकी जिरॉक्स करके सेल्फ अटेस्ट आपने कर रखे हैं, इन सब डॉक्यूमेंट को कंबाइन करके फोल्ड करके एक एनवलप में क्लोज करते हुए आपको दिए हुए एड्रेस पर क्या कर देना है, सेंड कर देना है। Then उसके बाद का जो प्रोसेस है वो फाइनल मेरिट लिस्ट यहाँ पर प्रिपेयर करेंगे और then आपको इन्फॉर्म किया जाएगा बाय मेल या बाय कॉन्टैक्ट नंबर या फिर इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको यहाँ पर क्लियर दिख रही होगी, ये ऑफिशियल इसकी वेबसाइट है, तो उस पर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके क्लियर कर सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको बहुत जल्दी ही मिल जाएगा। एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन को और देख लेते हैं। देखो मोर इन्फॉर्मेशन पर जैसे ही हमने क्लिक किया है तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। नेट इसमें नेट डाटा ऑफ हो रखा था, हमने ऑन किया है और रिट्राई करते हैं और then के इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको डाउनलोड करने की कोशिश यहाँ पर करते हैं।
ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको बहुत क्लियरली दिख रहा है, जो कि हमने वहाँ पर क्लिक करके मोर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करके डाउनलोड किया है। तो ये नोटिफिकेशन में बहुत अच्छे से सारी चीज़ें प्रॉपर और क्लियर दी हुई हैं। ये रीड करने के बाद ही आप फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। हमने, हम बता चुके हैं आपको किस तरीके से फॉर्म को अप्लाई करना है और यहाँ पर सारी चीज़ें बहुत अच्छे से दी हुई हैं। अगर आपको डी डी भी प्रिपेयर कराना है तो किस नेम से और किस तरीके से यहाँ पर डी डी आपको प्रिपेयर कराना है, सारी इन्फॉर्मेशन इसमें बहुत क्लियरली दी हुई है। हम आपको ये भी बता दें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है वो भी दिया हुआ है, और आपको कहाँ पर ये जो पोस्ट है ये पोस्ट करना है, जो फॉर्म है एनवलप में क्लोज करके किस एड्रेस पर आपको पोस्ट करना है वो भी हम आपको क्लियर यहाँ पर कर देते हैं। तो आपको जो पोस्ट करना है देखो लिखा होगा ऑफिस ऑफ ओ ओ जो लिखा है O oblique O office of district medical and health officer, और ये डिस्ट्रिक्ट का नाम दिया है, ये यहाँ पर आपको सेंड कर देना है।